तो गाइस अगर आप एक यूट्यूबर हो और काफ़ी दिनों से अपने चैनल पे काम कर रहे हो तो दोस्तों ये वीडियो को आप ज़रा सा भी स्किप मत करना, क्योंकि इस वीडियो में आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ। क्योंकि देखिए, जब हम अपना चैनल क्रिएट करते हैं तो हमारे माइंड में एक ही चीज़ चलता है, हम अपने चैनल पे बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, डेली बहुत सारे मेहनत करके वीडियो क्रिएट करते हैं, एडिटिंग करते हैं, उसके बाद अपलोड करते हैं। मतलब ऐसे मेहनत करके अपने चैनल पर एक हज़ार सब्सक्राइबर और फोर थाउजेंड आवर का वॉच टाइम कंप्लीट कर लेते हैं। बट गाइस जो एक यूट्यूब क्रिएटर है उसको पता होगा कि ये सब कंप्लीट करने में हमें कितना ज़्यादा मेहनत लगता है। तो दोस्तों यहाँ पे हुआ क्या है, मेरा एक फ्रेंड था जो कि उसका एक ब्लॉग का चैनल था, वो कई मेहनत करके अपने चैनल पे एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट कर लिया। हालांकि वो एक साल से काम कर रहा था तब जाके उसके चैनल का जो माइलस्टोन होता है Monetization इनेबल करने का, एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम का वो कंप्लीट कर लिया है। बट दोस्तों जब उन्होंने Monetization के लिए अप्लाई किया तो उसका Monetization reject कर दिया। तो दोस्तों आखिर कौन सा रीज़न था, क्यों रिजेक्ट किया, सारा कुछ इस वीडियो में आपको बताएंगे। और अगर आपका भी कोई चैनल है और अभी तक आपका चैनल मोनेटाइज नहीं हुआ है तो दोस्तों ये वीडियो जरूर देख लेना, क्योंकि हो सकता है आप भी ये mistake कर रहे हो तो आपका भी Monetization यहाँ पे रिजेक्ट हो सकता है या तो वो एक्सेप्ट ही नहीं करेगा। इसलिए इस वीडियो को आप जरा सा भी स्किप मत करना, क्योंकि मेरे फ्रेंड ने जो mistake की थी उसका एक साल का मेहनत बेकार हो गया। तो मैं नहीं चाहूँगा कि आपका भी मेहनत को इस तरीके से बेकार हो जाए। मतलब कई दिनों से आप मेहनत कर रहे हो, काफ़ी मेहनत करके अपने चैनल पे फोर थाउजेंड आवर का वॉच टाइम और एक हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट कर लिए, उसके बाद अगर आप Monetization के लिए अप्लाई करते हो तो आपका Monetization अगर रिजेक्ट हो जाता है तो आपको बहुत दुख होगा। इसीलिए दोस्तों आपको ऐसे mistake नहीं करनी है। तो चलिए आपको बताते हैं आखिर उन्होंने mistake किया थी। दोस्तों देखिए, जब हम अपने चैनल पर वीडियो क्रिएट करते हैं, जब हमारा नया नया चैनल होता है तो उसमें तरह तरह के वीडियोस डालते हैं। बट गाइस अक्सर बहुत सारे लोग का होता क्या है कि जब वीडियो अपलोड करता है तो उसका वीडियो में अच्छा खासा रिस्पॉन्स नहीं मिलता है। आप लोग भी देखते होंगे जब वीडियो बनाते हो तो उसमें व्यूज ही नहीं आता है। कई मेहनत करके मतलब घंटों तक वीडियो शूट करना है, फिर घंटों तक एडिटिंग करना है, फिर अपलोड करना है, मतलब तीन चार पाँच घंटा लग जाता है एक वीडियो अपलोड करने में। बट गाइस ऐसे में हमारा रिस्पॉन्स नहीं मिलता है, कुछ अच्छा रिजल्ट नहीं मिलता है वीडियो का, ना ही व्यूज़ आता है। तो ऐसे में करते क्या है, किसी और का क्लिप यूज़ कर लेते हैं, किसी और का वीडियो अपलोड कर देते हैं, क्योंकि हम खुद से मेहनत करके वीडियोस बनाएंगे अगर व्यूज़ नहीं आएगा तो डिमोटिवेट लगता है। इसीलिए उस टाइम किसी अदर का वीडियो जो है हम कॉपी करके अपने चैनल पर अपलोड कर देते हैं। तो ऐसे में बहुत सारे लोग का होता है क्या है कि उसका वीडियो वायरल हो जाता है या तो वीडियो रैंक करने लगता है, जिससे हमारा वॉच टाइम सब्सक्राइबर सब कंप्लीट हो जाता है। बट गाइस वो किसी दूसरे के वीडियो से कंप्लीट होता है। तो दोस्तों यही गलती मेरा फ्रेंड किया था, उसका ब्लॉग का चैनल था, वो ब्लॉग अपलोड करता था, एक्सपेरिमेंट वगैरह वीडियोस बनाता था, बट गाइस उसका रिस्पॉन्स नहीं आता था। तो ऐसे में वो किसी और का वीडियो को अपलोड कर दिया अपने चैनल पे, तो उसके चैनल पे अच्छा खासा रिजल्ट मिला उस वीडियो से। फोर थाउजेंड आवर का वॉच टाइम भी कंप्लीट हो गया एक ही वीडियो से और सब्सक्राइबर भी कंप्लीट हो गया। बट गाइस जो वीडियो था वो किसी और का वीडियो था, इसीलिए जब उन्होंने Monetization के लिए अप्लाई किया तो youtube की तरफ से वहाँ पे आया रीयूज कंटेंट होने की वजह से आपका Monetization reject कर दिया गया है। तो दोस्तों आपको ये mistake नहीं करना है, चाहे एक साल दो साल जितना भी टाइम लगे, बट आपको अपना खुद का रियल कंटेंट बनाना ताकि आपको Monetization में या तो फ्यूचर में कभी भी दिक्कत ना आए। और अगर आपके चैनल पे अभी भी रीयूज कंटेंट है और आपका चैनल मोनेटाइज भी हो गया है तो आप उस वीडियो को डिलीट कर दें, यही बेहतर होगा, क्योंकि हो सकता है आने वाले टाइम में अगर youtube आपके चैनल को सही से चेक करता है तो आपका Monetization reject भी कर सकता है। तो दोस्तों ये mistake आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, किसी अदर का जो कंटेंट हो अपने चैनल पे यूज़ नहीं करना है, नहीं तो आपको बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। तो इस वीडियो में छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।